मनुष्य के जीवन में यह दुख क्यों आता है और यह दुख क्या है?
देखिए, ये संसार जो है ये दुखालय। देखिए, किसी भी तरह से भगवान को याद करना चाहिए, भगवान का भक्ति भजन करना चाहिए। देखिए, जब जब किसी का, लोगों का टाइम आता है, मरने का टाइम आ जाता है, वो सर्प अपना मुख बंद करता है, राम नाम सत्य हो जाता है। जो मनुष्य का शरीर है तो ये बड़े भाग्य से मिला है। बड़े भाग्य मानुष तन पावा, सुर दुर्लभ सब ग्रंथ ही गावा।
दोस्तों अभी हम मौजूद हैं जो कि गोरखपुर मंडल में और ये जो कि हमारे साथ जुड़ चुकी है जिनका नाम है बालबिदुसीअनुष्कापाठक जी और ये जो कि बहुत बड़े अच्छे जो कि कथावाचक हैं और तमाम जगह पर यानी बिहार में, उत्तर प्रदेश में, पूर्वांचल में कई जगहों पर जाकर जो कि नौ दिन का कथा होता है और जो जैसे जैसे मतलब कथा होता है वैसे वैसे अपना कथा वाचन करती है। और इनका जो कि उम्र मात्र सात वर्ष का उम्र हो गया और ये थ्री क्लास में अभी पढ़ रही है। तो आइए हम सबसे पहले हम इनको मिलवाने का प्रयास करते हैं। तो आपको बहुत बहुत स्वागत है हमारे Taarzan 24 News में।
जी, सबसे पहले हम आपके दर्शकों को प्रणाम करते हैं।
अब हम आपसे यही सवाल करना चाहते हैं कि जैसे कि आप श्री राम कथा में जो कि सबसे अच्छा अध्याय कौन सा है जो कि लोगों अगर वो अध्याय पढ़े या सुने तो उनमें कुछ परिवर्तन हो जाए।
सभी अध्याय अच्छा ही है, कौन बुरा है, सभी में अच्छा अच्छा उपदेश मिलता है।
हम्म।
देखिए, श्री रामचरितमानस में सात कांड होता है।
सात कांड होता है।
जी, बाल कांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा कांड, सुंदर कांड, लंका कांड और उत्तर कांड।
हम्म। हम्म हम्म।
और बाल कांड में शुरुआत में सात श्लोक भी होता है।
हम्म। सात श्लोक होता है।
हम्म।
कौन कौन होता है थोड़ा हमारे दर्शकों को आप अपने मुख बूंद मतलब मुख से सुनाइए थोड़ा बहुत एक श्लोक।
वर्णानाम अर्थ संघानाम रसानाम छंदसामपि मंगलानाम च कर्तारो वंदे बाल विनायको।
इसको मतलब कि हिंदी में इसको क्या कहना चाहते हैं जो कि ऐसे इस श्लोक के माध्यम से क्या संदेश जाता है हिंदी में इसका हिंदी?
इसका अर्थ यह है, वर्ण अर्थ समूह को प्रवर्धित करने वाले,
हम्म।
रसों और छंदों को प्रवर्धन करने वाली श्री सरस्वती माता और गणेश जी को हम प्रणाम करते हैं।
अच्छा, इसका यही अर्थ है।
हम्म, इसमें वंदना किया गया है इन दोनों का।
जो भी हमारे दर्शक हैं वो यही जानने का प्रयास अभी तक कर रहे होंगे वीडियो में देखकर कि आपके पास ये ज्ञान आया कहाँ से है।
सब भगवान की कृपा है।
सब भगवान की कृपा है।
जी।
हम्म। तो आपके जैसा ज्ञान अगर हम सभी को लाना पड़े और लाना होगा तो भगवान की कैसी जो कि पूजा अर्चना करना पड़ेगा, बताइए।
हम पर तो भगवान की कृपा हुई है कि हम कह लेते हैं। और अभी तो हम सोच रहे हैं कि हम वृंदावन जा कर के कुछ पढ़ें।
अच्छा, वृंदावन यानी श्री कृष्ण जी आपको वृंदावन बुला रहे हैं ना?
जी। जी, हमको हमको जाने का मन है कि हम जाएंगे वहीं पर पढ़ेंगे।
हम्म, हम्म। मतलब वहाँ से कोई आपको बुला रहा है ना वृंदावन से कि आप यहाँ पर आइए, जो कि अनुष्का पाठक जी ना।
जी, एक थे, बहुत दिन से आने के लिए कह रहे हैं।
हम्म।
हमारा भी विचार था कि हम जाएंगे वृंदावन, कुछ पढ़ेंगे और फिर वापस
हमको भी आपको, हमको भी अपने साथ रखिएगा, हम भी सीख जाएंगे, हम भी भगवान से दर्शन कर लेंगे कि नहीं।
रह सकते हैं, बिल्कुल रह सकते हैं।
हम्म, हम हाँ, ये देखिए, जिस उम्र में आप ये सब इतना जो कि नौ दिन का पाठ कार्यक्रम जो भी कर रही हो, बहुत सारे बच्चे को तो एक पाठ भी नहीं याद आता है।
सब भगवान की कृपा है। देखिए, भगवान का कृपा जिस पर हो जाए वो क्या नहीं कर सकता है।
हम्म,
भागवत जी का कुछ।
हम्म। तो दोस्तों आप देख सकते हैं जो कि ये बाल विदुषी अनुष्का पाठक जी हैं हमारे साथ और हमको बहुत आनंद आ रहा है। दोस्तों आपको बता दूं जी, जितना भी हम अपने चैनल पर इंटरव्यू लिए हैं, या सुख का हो या दुख का हो, लेकिन इतना आनंद हमको अभी कहीं भी इंटरव्यू में देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि आज हम जिस जो कि मंच पर बैठे हैं, इस मंच पे बहुत ही आनंद आता है। कभी आप आइएगा और इस मंच पर बैठिएगा, इस भगवान के जो कि कथा जो कि ये जहाँ पर कथा मतलब कि करती है बहन जी, वहाँ पर आकर आप एक बार बैठिएगा, वास्तव में आपको भगवान का दर्शन जरूर होगा। सही बोल रहे हैं कि नहीं?
जी।
तो साथ हमारे बने रहिए, जो कि इनके जो कि बड़े पापा जी हैं, हम उनसे भी थोड़ा बात करने का प्रयास करेंगे और हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि अगर हमारे पूरा भारत समझिए कि ऐसा और इन बच्चों के जैसा मतलब कि भगवान कृपा कर दे तो हमारा भारत कहाँ कहाँ जाएगा, एक बार आप ज़रूर सोच लीजिएगा। तो आइए सबसे पहले हम इनके बड़े पापा से जानने का प्रयास करते हैं। तो आपका नाम क्या पड़ेगा, सबसे पहले हमारे दर्शकों को बताइए।
जी, सबसे पहले इस चैनल से जोड़ने के लिए बहुत बहुत आपको धन्यवाद और इस चैनल को देख रहे सभी दर्शकों को मैं प्रणाम कर रहा हूँ, क्योंकि सबके द्वारा आशीर्वाद मिल रहा है बिटिया को, तो वही हमारे लिए बहुत
उधर तक। हाँ, आप
पूरे ग्राम, पूरे मतलब देश के जो भी भक्तजन हैं, माता बहन सब आशीर्वाद देते हैं यूट्यूब चैनल के कमेंट के द्वारा।
हम्म हम्म हम्म
तो इसलिए बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा नाम पंडित वशिष्ठ व्यास मुनि पाठक जी है।
हम्म हम्म
इस बिटिया के बड़े पापा जी हैं हम।
हम्म, हम्म। थोड़ा एक जो कि अच्छा सा कोई रामचरितमानस में का जो कि श्लोक सुनाइए, जो भागवत जी का एक कोई सुनाइए।
भागवत जी का।
देखिए,
उधर देखिए, उधर, हाँ बोलिए।
कालब्याल मुखग्रास त्रास निर्णा सहेतवे श्रीमद्भागवतं शास्त्रम कलौ कीरेण भाषितम।
इसका
हम सभी लोग जो हैं, काल रूपी ब्याल, काल रूपी जो सर्प है, उसके मुख में हम सभी लोग बैठे हुए हैं।
हम्म
और जब काल का टाइम आएगा, वो अपना मुख बंद कर लेगा, राम नाम सत्य हो जाएगा।
सत्य हो जाएगा।
और देखिए, जब जब किसी का, लोगों का मरने का टाइम आ जाता है, वो सर्प अपना मुख बंद करता है, राम नाम सत्य हो जाता है, वो आदमी मर जाता है।
हम्म,
अगर इससे बचना है तो श्रीमद् भागवत जी की कथा सुननी पड़ेगी, और अगर नहीं सुनी तो पुनरपि जननम पुनरपि मरणम पुनरपि जननी जठरे शयनम, बार बार जन्म लेना और बार बार मातृगर्भ में जाना, और भी अनेकों प्रकार के कष्ट लगे रहेंगे।
हम नहीं मिलेगा।
और इससे छुटकारा पाने के लिए इस कथा को सुनना पड़ेगा,
सुनना पड़ेगा।
क्योंकि देखिए ये जो है तेने वांगमय मूर्ति प्रत्यक्षा वर्धते हरे, ये जो श्रीमद् भागवत कथा है तो ये कोई किताब नहीं है, न ही कोई साधारण ग्रंथ है, कोई साधारण ग्रंथ भी नहीं है, ये साक्षात भगवान श्री कृष्ण है जी।
हम्म, हम आपसे ये जानने का प्रयास करते हैं कि दुनिया में सबसे बड़ा आश्चर्य क्या है?
देखिए, दुनिया दुनिया में सबसे बड़ा आश्चर्य तो यह है कि हम लोगों को ये मनुष्य का शरीर मिला है। ये जो इस शरीर के लिए तो देखिए देवता भी तरसते हैं कि हमको ये मनुष्य का शरीर मिलता, आश्चर्य है। देखिए, ये जो हम लोगों का शरीर है, हाथ मिला है कि भगवान के सामने हाथ जोड़े, भगवान का पूजा करें, नहीं किए। मुख मिला है कि भगवान का भजन करें, भगवान का नाम ले, कभी नहीं लिया। आँख मिला है कि भगवान का दर्शन करे, कान मिला है भगवान की कथा सुने, तो ऐसा कभी नहीं किया। ऐसे ही शरीर को व्यर्थ गवा दी, संसार में लगाए रही और भगवान की भक्ति नहीं किया भगवान की, और मर गए, नरक हो गया, तो वही तो सबसे बड़ा आश्चर्य है।
तो दोस्तों आप सभी को मतलब कि जो भी हम क्वेश्चन कर रहे हैं जो बहनी जी से, बहुत अच्छा लग रहा है। आप लोग को कैसा लग रहा है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और जो भी मतलब कि जो भी जहाँ से भी ये वीडियो देख रहे हैं, अगर आप लोग को कहीं भी कथा वाचन श्रीमद् मतलब भागवत कथा हो गया, चाहे रामचरितमानस हो गया, चाहे जो भी सांस्कृतिक जो कार्यक्रम होता है, अगर बुलाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर जो दिया हुआ नंबर चल रहा है, आप इस पर संपर्क कर सकते हैं। और आइए हम इनका एक छोटा सा जो कि चैनल है, रिक्वेस्ट है आप सभी से कि इनको ज़्यादा से ज़्यादा प्यार दीजिए, ताकि ऐसे जो समाज में हो रही कृतियाँ हो रही है, जो कि समाज में मतलब कि ऐसा ऐसा जो चल रहा है, उन पर ये बैठे बैठे जो कि प्रभाव डाल सके। तो आपका चैनल का नाम क्या है, जो कि अगर कोई लोग आपको देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं?
देखिए, अनुष्का पाठक जी नाम से चैनल चलता है, तो उस पर जिसको भी कथा सुनना है वो सुन सकते हैं।
हम्म, हम्म।
उस पर नई नई बातें हम बताते हैं, उसको भी सुन सकते हैं। तो और उसमें नंबर भी रहता है,
हम्म, हम्म।
तो कोई कथा करवाना चाहता है तो करवा सकता है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो
आपसे एक और क्वेश्चन करने का हम प्रयास करेंगे, जो कि हमको पता नहीं है, लेकिन आप उसका जो कि आंसर दीजिएगा।
उस
हम्म।
जो है मनुष्य जिसको दुख मान ले वो दुख हो गया, और जिसको सुख मान ले वो सुख हो गया। मनुष्य शरीर के लिए जिसको दुख मान ले वो दुख हो गया, और जिसको सुख मान ले वो सुख हो गया।
हम्म। सुखी रहने के लिए क्या करना चाहिए आम इंसान को, जो कि सबसे ज़्यादा आदमी खुश रह सकता है?
आप दोस्तों, आप बहुत सारे ऐसे लोग को देखे होंगे जिनके पास समझिए कि अरबों से अरबों रुपया होता है, करोड़ों से करोड़ों रुपया होता है, लेकिन उनके पास खुशी नहीं होती है। तो वही क्वेश्चन आज हम इनसे जो कि अनुष्का पाठक जी हैं, हम इनसे किए हैं। तो मनुष्य को खुश रहने के लिए मतलब कि सबसे सरल तरीका जो बताइए, जो कि हमारे दर्शक देखकर वो भी खुश रहे, क्योंकि आजकल सभी खुश रहना चाहते हैं।
देखिए, जो है कोई बड़ा धनवान होता है, बड़ा रुपया पैसा होता है, तो वो धनवान नहीं है, उसके पास ये पैसा दौलत तो है, लेकिन अगर भगवान का भक्ति नहीं करता है तो वो कौन धनवान? सबसे बड़ा धनवान तो वो है जिसके पास में भगवान का नाम हो। और किसी को अगर सुखी रहना है तो देखिए, रुपया पैसा धन दौलत से कोई खुश नहीं रह सकता। कोई बहुत बड़ा महल में रहे और भगवान की भक्ति न करे तो खुश नहीं रह सकता। और कोई एक झोपड़ी में ही रहे और भगवान की भक्ति करे तो उसी में बहुत खुश रह सकता है।
तो दोस्त
तो सुखी रहना है तो भगवान की भक्ति करना जरूरी है। भगवान की भक्ति करने से ही कल्याण हो सकता है।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमको बहुत आनंद आता है। अगर आपको भी आनंद आता है, अगर ऐसा भी अगर आप सुनना चाहते हैं, डेली सुनना चाहते हैं, तो इनके चैनल को जो बताए जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत अच्छा ज्ञान जो कि बहुत परिश्रम से मिलता है। तो बता दूं कि हमारे नाम जो कि हैं प्रेम सागर सिंह हैं और जय हिंद दोस्तों।